जिला प्रशासन मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। Gandhi Maidan को मुक्त करो, मुक्त करो, मुक्त करो।
मैं Kundan और मैं अभी Arwal में हूँ। अब जिस जगह पे मैं खड़ा हूँ ये Arwal गांधी मैदान है और जस्ट बगल में हमारे उत्तर तरफ मेरा गांव है अहियापुर। मैं यहीं का अस्थायी निवासी हूँ। हम लोग प्रतिदिन और हर सब मतलब हरदम जब भी कोई लेजर टाइम होता है, जब भी आना होता है तो गांधी मैदान, Arwal गांधी मैदान में ही आते हैं हम लोग। यहीं पे खेलते हैं, क्रिकेट खेलते हैं और घूमते हैं, टहलते हैं। ये Arwal इस लोकेलिटी का ये एक एकमात्र ऐसा मैदान है जहाँ पे मतलब इस इतना छोटा मैदान है, इस लेवल का मैदान है जहाँ पे सब लोग आते हैं। अगर स्थानीय लोग आते हैं, खेलते हैं, घूमते हैं, टहलते हैं।
जिला बनने से पहले हम लोग Karbala फील्ड को बहुत बड़ा स्थल के रूप में जाना जाता था। ये जीए उच्च विद्यालय का प्ले ग्राउंड था। यहाँ गर्ल्स हाई स्कूल हुआ करता था पहले, और इधर बगीचा था और खेती हुआ करता था। तो जिला स्वरूप माने से जो है इसको Gandhi Maidan का नाम दिया गया। और Gandhi Maidan को हम कह रहे हैं कि सरकारी अतिक्रमण जो होता है, ये सरकारी अतिक्रमण के रूप में इसको देखा जा सकता है। जैसे आम लोग झोगड़ी झुप्पी झोगड़ी लगाते हैं बाहर रोड के किनारे, उस तरह से आप देख सकते हैं कि यहाँ बीआरसी भवन, खेल मैदान, इस शौचालय का डबल ये जो निर्माण कर दिया गया है, ये यात्री सेट बना दिया गया है। और नगर परिषद कार्यालय के द्वारा चिल्ड्रन पार्क बनाया गया था। आप देख सकते हैं कि अभी भी वो दिख रहा है, वहाँ बगीचा के रूप में था। और उसी स्थल पर बिना प्राकृतिक राशि दर्शाए हुए, बिना बोर्ड लगाए हुए काम किया जा रहा है। क्या ये नहीं दर्शाता है कि ये जो है से सरकारी मिलीभगत का एक बहुत बड़ा खेल खेला जा रहा है?
Gandhi Maidan में सबसे पहले मुद्दा है कि जो जीए उच्च विद्यालय का जमीन था, उस जमीन को अचानक Gandhi Maidan का नाम दिया गया। Gandhi Maidan नाम देने के बाद से सबसे पहले इसमें जो चौतरफा रास्ता का विकास किया गया, कि रास्ता बनाया गया। रास्ता बनाने के बाद सबसे पहले यहाँ पर कब्जे के रूप में जो मतलब कहा जा सकता है कि जिला प्रशासन के मिली भगत एक सुनियोजित साजिश के तहत यहाँ पर बीआरसी का निर्माण कराया जाता है। बीआरसी का निर्माण के समय यहाँ पर छात्रों को कुछ ऐसा लगता है जैसे जीए उच्च विद्यालय का ज़मीन है और जीए उच्च विद्यालय की ज़मीन तो शिक्षा से संबंधित कुछ कार्य होगा, लेकिन धीरे धीरे करके इस Gandhi Maidan को इतना ज़्यादा संकीर्ण किया गया, इतना ज़्यादा छोटा किया गया। आगे चल करके जो अभी वर्तमान में ये क्या बोलते हैं उसको, फुटबॉल का क्षेत्र के लिए फुटबॉल का और ये सीढ़ीनुमा आकार बनाने की जो बात हो रही है, संरचना बनाने की बात हो रही है, उससे हमको लगता है कि यह Gandhi Maidan बिल्कुल ही विनाश की तरफ बढ़ रहा है। और जो यहाँ का जिला प्रशासन है, यहाँ के छात्र लोग लगातार इसके बारे में आवाज़ उठा रहे हैं। जिला प्रशासन से मिला जा रहा है, माननीय जिला पदाधिकारी महोदया से भी मिला गया, लेकिन अभी तक कोई ऐसा कुछ रिजल्ट नहीं आया, कोई पॉजिटिव जवाब नहीं आ रहा है उधर से। तो छात्र यहाँ पर लगातार इसके लिए आंदोलन रद्द हैं और उम्मीद है कि ये विजय हमारी ही होगी, हम लोग जीतेंगे।
इस ग्राउंड को इसलिए बचाया जाए क्योंकि Arwal ज़िला में साढ़े सात लाख लगभग पॉपुलेशन है। उस पॉपुलेशन के हिसाब से यहाँ पे मात्र एक Arwal Gandhi Maidan है, जो भी भवन निर्माण होने के कारण बहुत ज़्यादा छोटा हो गया है। यहाँ पे बच्चे सुबह बहाली के लिए आते हैं और बिहार पुलिस हो गया, सीआरपीएसएफ हो गया, आर्मी दौड़ हो गया, उनका सोलह सौ का जो ट्रैक ग्राउंड है सबसे पहले तो वो बर्बाद हो गया। दूसरी बात है कि यहाँ अगर मान लीजिए घर के लोग हैं या फिर घर के बेटी बहू है, जो लोग बिहार पुलिस में डालेंगे वो लोग दौड़ने के लिए ट्रैक कहाँ खोजेंगे, कहाँ जाएंगे। दूसरी तीसरी बात यह है कि अगर किसी को चरपहिया वाहन सीखना है तो ऐसा ग्राउंड नहीं है जहाँ पे वो लोग ये गाड़ी सीख सके। इसलिए ये ये पूरे Arwal ज़िला की मांग है यहाँ की कि यहाँ पे जो Gandhi Maidan है उसको Gandhi Maidan ही रहने दिया जाए, इस पर कोई ऐसा भवन निर्माण ना हो जिसके कारण Gandhi Maidan पूरा संकीर्ण होकर छोटा हो जाए और पूरे तरह से बाधित हो जाए।
हमारे पीछे दिख रहा दिख रहा होगा खेल भवन। ये मैदान तीन हिस्से में अगर इसको बांटा जाए तो एक हिस्से में ये खेल भवन है पीछे बना दिया गया है, जो कि जिस जो कि सरकार को चाहिए था कि इसको दूसरे जगह अधिग्रहित करके, जब ज़मीन अधिग्रहित करके या अंचल अधिकारी दूसरे जगह ज़मीन देते और उस पर खेल भवन बनाते। दूसरा बीआरसी भवन जो पहले से बना हुआ बिल्डिंग है, ये सामने दिख रहा होगा, ये शिक्षा विभाग का बिल्डिंग है, इसमें वो, वो कार्यरत है, काम करते हैं। खेल भवन अभी तक जो बनाया गया है बन के तैयार है और अभी पब्लिक को नहीं दिया गया, हम लोगों को दिया नहीं गया है। इसमें सरकार मतलब पंचायत चुनाव में सरकार ईवीएम रखी हुई थी और उसको उसी तरीके का काम में यूज कर रही थी। अब जो ये दो हिस्सा बचा हुआ है, इस सामने दिख रहा होगा हमारे जस्ट पीछे ये स्टेज बना हुआ है, यहाँ पे मुख्यमंत्री और इस स्तर के हर नेता आते हैं और यहाँ पे सभा संबोधित करते हैं और ये सामने मैदान यहाँ पे ऑडियंस होता है। बगल में जो ये जो दो हिस्सा बचा हुआ है, इस हिस्से में अब सरकार क्या कर रही है कि सामने हमारे जस्ट सामने ये बना रही है फुटबॉल कोर्ट, और फुटबॉल कोर्ट बनाने के नाम पे क्या हो रहा है कि ये साउथ से नॉर्थ से बनाया जा रहा है फ्रंट साउथ फेस करके, और ये सीढ़ीनुमा एक शेड बनाया जा बनाया जाना तय हुआ है, ये मुझे बताया गया है। इसका कोई विवरण नहीं लगा हुआ है, इसमें कितना लागत लगेगा ये सब कुछ नहीं पता है। और ये सामने ये बनाया जा रहा है और इसको कहा जा रहा है कि इससे मतलब इस ये, ये फुटबॉल कोर्ट बनेगा। अब यहाँ के स्थानीय लोगों का और हम सभी लोगों का, सभी युवाओं का, यहाँ के बुजुर्गों का, सब लोगों का ये मांग है कि इसको मैदान ही रहने दिया जाए और इसको चूँकि यहाँ पे बच्चे सेना बहा, बहा, बहाली में तैयारी करने वाले बच्चे इसमें दौड़ते हैं, यहाँ पे हमारे बुजुर्ग होते हैं, यहाँ पे युवा होते हैं और यहाँ पे हर उम्र के लोग टहलने आते हैं, महिलाएं बच और जो नए जो लोग हैं वो स्कूटी चलाने के लिए, कार चलाने के लिए, वो लोग यहाँ पे अभ्यास करते हैं, ट्रेनिंग करते हैं। और इस मैदान को ख़त्म करके फुटबॉल कोर्ट बना दिया जाएगा और ये उतना ही ज़मीन ही है। तो ये हम लोगों का मांग है कि ये इसको, ये जो कार्य है इसको रोका जाए, दूसरे जगह इस जो है ये, ये कार्य को किया जाए अधिग्रहण करके।
नहीं, महिलाओं के लिए ऐसा कोई ग्राउंड नहीं है, जो भी है एकमात्र Gandhi Maidan है। साढ़े सात लाख पॉपुलेशन पर बस यही एक Gandhi Maidan है। कोई भी Arwal जिला का कार्यक्रम हो या फिर जिला प्रशासन के द्वारा कार्यक्रम हो, जो भी ऑर्गेनाइज होता है इसी Gandhi Maidan में होता है। तो
जबकि ये ग्राउंड इतना बड़ा है नहीं कि अगर सात हज़ार लोगों को ऐसे बैठाया जाए तो एक रो में बैठ जाएंगे, वो काफ़ी छोटा है मतलब उस हिसाब से।
बैठ जाएंगे। जी जी जी
तो क्या आप लोग ऐसा भी मांग कर रहे हैं कि कहीं आप लोगों को कोई बड़ा ग्राउंड दिया जाए, ऐसा कुछ है आप लोगों की तरफ से कोई मांग?
जी, इसमें मांग हम लोग ये रखे हैं कि ये जो ग्राउंड, इधर जो ग्राउंड बना हुआ है या फिर पशुपालन विभाग है या फिर इधर जो ग्राउंड बना हुआ है, इसको एन एच एक सौ उनचालीस तक सटाया जाए, या फिर ये जो बाउंड्रिंग किया गया है, अगर इसके बगल में ज़मीन निकलता है Gandhi Maidan को, तो उसको भी इसके अधीन में लाया जाए और Gandhi Maidan को चौड़ा किया जाए।
तो मतलब आप लोगों का कुल मिला के ये है कि Gandhi Maidan को ही बड़ा करना है, दूसरी जगह आप गांधी मतलब और इस तरह के मैदान।
नहीं, क्योंकि ये हमारे जिला मुख्यालय के नज़दीक है, तो हम लोग इसी को अपना बेस मानकर हम लोग यहीं पे चाहते हैं, इसके जगह पे दूसरे जगह हम लोग नहीं जाना चाहते हैं। ये हम लोग का धरोहर है, Gandhi Maidan है, जो जीए उच्च विद्यालय से यहाँ पे हुआ है, इसीलिए हम लोग यहीं पे चाहते हैं कि अपना जिला मुख्यालय में Gandhi Maidan रहे।
जीए उच्च विद्यालय कौन सा स्कूल हुआ?
जीए उच्च विद्यालय ten plus two high school, ये उसी का उसी का ज़मीन था जो Gandhi Maidan के नाम से अथी हुआ है, आवंटन हुआ है।
अच्छा, ये जो मंदिर के सामने है। अच्छा, मतलब उस स्कूल का एक तरह से ये ग्राउंड।
जी, स्कूल का ही ज़मीन है ये।
तो इसमें जैसे स्कूल वालों का ज़मीन है तो स्कूल से आपने बात किया, ऐसा क्या उस पर क्या स्कूल वाले क्या कह रहे हैं इसमें?
जी, स्कूल से बात हुआ तो स्कूल वाले से जो प्रधान सर सर थे उनसे बात हुई, तो उन वो बोले कि ऐसा कोई नोटिस हम लोग के पास नहीं आया है कि यहाँ पे भवन निर्माण या फिर शेड का निर्माण किया जा रहा है।
अच्छा, तो ये जैसा आ, आप लोग भी बतला रहे थे कि यहाँ पे आप लोगों को भी नहीं पता था कि एग्जैक्ट यहाँ पे काम क्या चल रहा है, तो मतलब यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी नाम की कोई चीज़ नहीं है।
हाँ जी। जी नहीं, यहाँ पर पहले जैसे भवन बना रहा है तो उसका स्ट्रक्चर क्या है, मतलब क्या बन रहा है, Arwal का जो जनता है उनको ही नहीं जानकारी है कि आखिर यहाँ पे बन क्या रहा है। वो हम लोग आज पाँच दिन से छः दिन से लगातार दौड़ धूप कर रहे हैं सभी पदाधिकारी के पास, इसी के पास, तो इतनी जानकारी हो पाई है कि यहाँ पे असल में बन क्या रहा है, वो भी अनौपचारिक रूप से, वो भी पूरी तरह से कागजी रूप से नहीं जानकारी है।
वो भी अनौपचारिक, यहाँ पे विवरण दिया दिया जाना चाहिए।
विवरण देना, विवरण भी नहीं मिला है कि क्या बन रहा है, प्रारूप क्या है, एजेंडा क्या है इसका।
ज़िला अधिकारी से आप मिले थे तो क्या उन्होंने क्या आश्वासन दिया?
जी, जिला अधिकारी से मिले बस, बट जिला पदाधिकारी जो हैं, पदाधिकारी महोदय हैं, वो इस बात को गंभीरता से नहीं लिए। वो बस बोले कि ठीक है, इस बात पर संज्ञान लिया जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ रिस्पॉन्स तो दिख नहीं रहा है। कल हम लोग मिले थे, आज यहाँ फिर जेसीबी चल रहा है, खुदाई चल ही रहा है, तो हम मेरे हिसाब से यहाँ लगता है कि जिला पदाधिकारी महोदय कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं।
जाएंगे जैसे आप कह रहे हैं फुटबॉल कोर्ट बन रहा है, तो यहाँ पे प्रोफेशनल फुटबॉल होता है क्या?
हाँ हाँ, नहीं नहीं, प्रोफेशनल कोई फुटबॉल नहीं होता है यहाँ पे।
पंद्रह अगस्त या छब्बीस जनवरी को सरकार आयोजन करवा ले तो करवा दे, वो वो भी भेजा पूर्ति है। और 2009 में जब हम Arwal हाई स्कूल में पढ़ रहे थे तो शायद हमको ठीक याद होगा, तो उसी समय आसंगवा चुआव यहाँ के डीएम थे और उन्होंने ही ये हाई स्कूल के ज़मीन को Gandhi Maidan घोषित किया था। फुटबॉल मैच का आयोजन हुआ था और वो फर्स्ट किक अपने फुट से किए थे और वही फुटबॉल ग्राउंड हो गया और आज वहाँ पे बन रहा है। तो यही विडम्बना है, यहाँ पे कभी फुटबॉल का उस तरह का कोई आयोजन नहीं है, कोई शायद ज़िला का टीम भी नहीं होगा जो आ, आ, मतलब उस स्तर का कोई होता है यहाँ पे फुटबॉल।
ये तो अभी जैसे हम वहाँ पर गए थे जहाँ पे अभी वो खुदाई का काम चल रहा है, वहाँ पे आसपास में पार्क भी दिख रहा था, तो उस पार्क का क्या मसला?
हाँ हाँ, ये पार्क नगर परिषद के द्वारा पार्क बनाया गया था एक हिस्से में, ये नॉर्थ हिस्से में बनाया गया था और उसको नगर परिषद मेंटेन नहीं कर पाई। आज पार्क का हालात देख सकते हैं कि वहाँ पे मतलब सब टूट फूट गया, बर्बाद हो गया और वह जो सीटिंग एरिया है वो सब भी टूट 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 फूट गया, कोई मेंटेनेंस नहीं। आ, कुछ प्लांटेशन भी हुआ था, प्लांटेशन तो आप देख ही रहे होंगे। अब उसी जगह पे, जिस जगह पे पार्क था, चिल्ड्रन पार्क था, उसी जगह को अब सरकार जो है वो फुटबॉल कोर्ट बना रही है। अब बताइए ये स्थिति है वो हो गया है। तो हम लोगों का मांग है कि इस चीज़ को तत्काल तत्काल प्रभाव से रोकें और Gandhi Maidan को Gandhi Maidan ही रहने दिया जाए और इसके एरिया को जो ये जो पीछे हमारे खेल भवन बनाया गया है, बीआरसी भवन बनाया गया है और इसको इंक्रोच कर दिया गया है इस मैदान को, इसके एवज में हमको एन एच वन थर्टी नाइन तक इसको बढ़ाया जाए। सामने पूरब की तरफ ये हरिजन हॉस्टल है, हरिजन हॉस्टल को के ज़मीन जो जीर्ण शीर्ण अवस्था में है, जो ये बिल्डिंग है, इसको तोड़कर तत्काल जो है वो Gandhi Maidan को आ, आ, मतलब बनाया जाए, इसको इस ज़मीन को दिया जाए। बगल में पशुपालन अस्पताल है, इसके ज़मीन को भी कुछ एरिया को दिया जाए और हो सके तो इसको दूसरे जगह पशुपालन अस्पताल को शिफ्ट किया जाए।
हमको लगता है कि सरकारी पदाधिकारियों के द्वारा और अदृश्य शक्तियों के द्वारा एक बहुत बड़ा घोटाला के रूप में काम किया जा रहा है इसको। और हम चाहेंगे कि Gandhi Maidan है तो Gandhi Maidan हर एक, चाहे जो भी राजनीतिक पार्टी हो, सभी सर्वदलीय राजनीतिक पार्टी से आह्वान करूंगा कि इसको आप Gandhi Maidan को बनाए रखें। और यहीं हेलीपैड हर कोई भी चुनावी मौसम में लोग आते हैं, हेलीपैड पर उतरते थे। आज देख लीजिए दर्शक दीर्घा में मान लिया जाए कि बहुत बड़ा लीडर सोनिया गांधी, मोदी और राजनेता बहुत से अगर आना यहाँ चाहेंगे तो यहाँ कोई प्रोग्राम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि दर्शक का क्षमता कम है, आप सुन नहीं सकते हैं। ये प्ले ग्राउंड आप देख सकते हैं Gandhi Maidan का, जो यहाँ तक यहाँ तक बांस बल्ली से घेरा हुआ रहता है, पुलिस पिकेट इधर रहता है, जो उसको सुरक्षा की दृष्टि से आम दर्शक कहाँ रहेंगे, जनता कहाँ सुनेगा, कैसे आप लोग वोट मांग सकते हैं, कैसे आप इसको, मैं चाहूँगा कि एन एच उनचालीस तक इसको बढ़ाया जाए, जो हरिजन छात्रावास के रूप में पहले जाना जाता था, अनुसूचित जाति बोलेंगे अब के समय से, उसको तोड़ करके जो है सो कि आज गृह रक्षा वाहिनी का पहले नवोदय विद्यालय था, अब गृह रक्षा वाहिनी क्या कर दिया गया है। इसको चाहेंगे कि तोड़ करके और विस्तार किया जाए, ज़मीन अधिग्रहण करके इसका बड़ा स्वरूप किया जाए। Gandhi Maidan स्थानांतरित बार बार नहीं होता है। और हमारे जीए उच्च विद्यालय के एच एम हेडमास्टर साहब से बात किए, जो बोलते हैं कि हम इसको स्थानांतरित नहीं किए हैं किसी को, ये अभी जीए उच्च विद्यालय का ग्राउंड है, प्ले है, बिना उनको अनुमति के एनओ से लिए हुए, बिना नगर परिषद के कार्यालय के एनओ से लिए हुए आप देख सकते हैं कि यहाँ सारा कार्य किया जा रहा है और ये बहुत बड़ा घोटाला के रूप में सामने आएगा, जो ये जांच का विषय है। और इन्हीं चंद बातों के रखते हुए कम शब्दों में फिर कहना चाहूँगा, सभी राजनीतिक दल, सभी वरीय पदाधिकारी, सभी माननीय विधायक, सभी जो है सो कि यहाँ के सांसद वर्तमान जो हैं उनको चाहेंगे, मुख्यमंत्री से आह्वान आह्वान करते हैं कि इसको बड़ा ग्राउंड बना दिया जाए और विस्तार किया जाए। इसको सिकुड़ता हुआ नहीं देखना चाहेंगे कोई भी। यहाँ जनता की मांग है कि यहाँ बड़ा प्लेग्राउंड बनाया जाए, ये सब बिल्डिंग जो है सो कि जहाँ बन गया है उसको छोड़ दिया जाए और पक्का निर्माण नहीं किया जाए, ये हम लोग आम जनता की मांग है।
हम लोग जिस दिन ये काम स्टार्ट लेआउट हुआ उसके अगले दिन मीटिंग कॉल किए, हमारे साथी लोग हैं या विकास जी ये लोग, और मीटिंग कॉल किए और उसके बाद हम लोग काम रुकवाए थे। विधायक को, माननीय विधायक को हम लोग हम लोगों ने कॉल किया। माननीय विधायक कॉल हम लोगों का रिसीव करने से, मतलब बात करने से भी मतलब मुकर गए। और जब उन्होंने अगले दिन जो दो दो बजे आए तो हम लोग अनुपस्थित थे, कुछ बच्चे यहाँ पे होंगे। वहाँ पे आने के बाद सब बच्चों को डरा कर कहते हैं कि एफआईआर हो जाएगा आप पे, ये सरकारी काम में रोक तुम लगाने वाले कौन होते हो और जेल चले जाओगे। तो माननीय विधायक का हम लोगों का समर्थन नहीं प्राप्त हुआ, जबकि हम लोगों का उम्मीद था कि विपक्ष के वो विधायक हैं, सत्ता पक्ष के आ, मतलब माले C P I M L और आर जे डी कांग्रेस उसके गठबंधन के विधायक हैं, महागठबंधन के, तो हम लोगों का उम्मीद था कि उनका समर्थन तो एटलीस्ट मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन विधायक जी का कोई समर्थन नहीं मिला। उल्टा पुलिसिया धमकी जो है हम लोगों पे उल्टा थोपा गया कि आपको हम ये देंगे। तो बाकी हम लोग प्रयास कर रहे हैं और भी अदर पार्टीज, अदर जो लोग हैं, जो यहाँ के Arwal के बौद्धिक लोग हैं, उन लोगों से बात करके उन लोगों का समर्थन लेने का प्राप्त करेंगे और हम लोग इसमें इस काम को रोकेंगे किसी भी कीमत पे।
तो ये जो आप कह रहे हैं कि आसपास पे इंक्रोचमेंट हुआ है, कहीं पे मतलब खेल भवन बनाने के नाम पे, कहीं पे जो शिक्षा विभाग वालों ने अपना से, तो क्या पहले उसको नहीं रोका गया, मतलब पहले मौका दिया गया उनको कि आप बना लीजिए, तो इसकी वजह कर और बढ़ोतरी हुई, ऐसा नहीं लगता है?
आ, शायद ऐसा आ, ऐसा ही है। जब ये खेल भवन बनाया जा रहा था तो लोग रोक लगाने आए थे, मतलब बताए थे कि ये क्या हो रहा है, लेकिन बताया उन लोगों को बहला फुसला कर, क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले सबसे बड़ा दिक्कत है कि Gandhi Maidan में दो तीन चीज़ें पहले यहाँ पे हो चुका है। Arwal वासिलपुर में ही 2016-17 के दौरान एक दंगा हो चुका था मुहर्रम और दशहरा के टाइम, जिसमें कई एक निर्दोष लोग जो करने वाले थे वो लोग तो फंसते नहीं हैं, निर्दोष लोग जेल जा चुके थे। और फिर उसके बाद फिर एस टी एफ इस, इसी ग्राउंड में एक एस टी एफ का वो था और इसमें था, और वो लोग कुछ हमारे मतलब यहाँ पे जो महिलाएं आती थी घूमने टहलने उस पर कुछ फब्तियाँ कसते थे, जिसके वजह से एक झड़प हुआ था और उसमें भी यहाँ के लोकल स्थानीय लोगों पे बहुत मारपीट किया गया था, उस पर एफ I R किया गया था। तो इसके वजह से यहाँ के जो स्थानीय युवा हैं वो मतलब उन लोगों को डरा दिया जाता है प्रशासन के द्वारा और वो वो हो जाता है। लेकिन इस बार हम लोग हम लोग सब लोग संगठित हैं और ये तय किए हैं कि ये जो है हम लोग नहीं होने देंगे। यहाँ पे संगठित होकर हम लोग Gandhi Maidan के बचाने की लड़ाई को जिस हद तक लड़ना पड़ेगा हम लोग लड़ेंगे और इसको नहीं होने देंगे।
छात्र उठा है अब ललकार, नहीं सहेंगे अत्याचार। छात्र उठा है अब ललकार, नहीं सहेंगे अत्याचार। जिला प्रशासन मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। जिला प्रशासन मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। Gandhi Maidan को मुक्त करो, मुक्त करो, मुक्त करो। अतिक्रमण से मुक्त करो, मुक्त करो, मुक्त करो।